हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. ये रोजगार समाचार है February 2021 के Second Week का और 20 विभागों में 28,000 से ज़्यादा वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन है। इसे मैंने केंद्र सरकार द्वारा जारी Employment News से तैयार किया है। राज्यों में भी जो वैकेंसी है उसकी भी इन्फॉर्मेशन इसमें दी गई है। और आपको बता दूं कि मैंने शॉर्ट में बताया है, डिटेल देखने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। तो पहली वैकेंसी आ रही है यूपीएससी से, यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। यहाँ पर लेटरल एंट्री के तहत भर्ती हो रही है। नोटिफिकेशन जारी हुआ है। 30 पद हैं ज्वाइंट सेक्रेटरी और डायरेक्टर के लिए। योग्यता होनी चाहिए 10 से 15 साल एक्सपीरियंस। एज लिमिट है 40 से 55 साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 22 मार्च और सैलरी 2,21,000 रुपये है, ओके, पर मंथ। इसके बारे में मैंने क्यों बताया जब इतनी एलिजिबिलिटी है। देखिए, जो vacancy UPSC civil service examination के थ्रू होनी थी उनमें से ये 30 जो है वो सीधे भर्ती की जा रही है कॉन्ट्रैक्ट पे। प्राइवेट सेक्टर के लोगों को ये पद दिए जाएंगे। किस किस मिनिस्ट्री में वो भी एक बार देख लेते हैं। तो देखिए, ministry of agriculture and farm welfare, ministry of commerce industry, ministry of finance, ministry of civil aviation, ministry of consumer affairs, ministry of education, ministry of health and family welfare, ministry of Jal Shakti, ministry of law and justice, ministry of road transport and highways और ministry of skill development and entrepreneurship. Okay, तो इतनी ये भर्ती हो रही है और कॉन्ट्रैक्ट पे हो रही है। जिस पद के लिए युवा काफ़ी तैयारी करते थे और इसके बाद भर्ती होने के बाद कई सालों के एक्सपीरियंस के बाद ज्वाइंट सेक्रेटरी के पद पर रखा जाता था, तैनात किया जाता था आईएएस अधिकारियों को, तो वहाँ पर अब सीधी भर्ती हो रही है। एक तरह से हम देख रहे हैं कि लगातार यूपीएससी के एग्जामिनेशन में भर्तियों में संख्या कम होती जा रही है। आप देखिए कि यूपीएससी का जो सिविल सर्विस एग्जामिनेशन था 2014 में इतने सारे पद थे, 1291 पद हुआ करते थे और ये घटते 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 2020 में ये 796 पद रह गए थे। तो इसे मैंने एक तरह से आपको बताया भी, इन्फॉर्मेशन भी दी कि किस तरीके से वैकेंसी यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन में घटती जा रही है, आईएएस बनने के जो मौके हैं वो कम होते जा रहे हैं, कंपटीशन काफ़ी टफ होता जा रहा है और सरकार एक तरफ से ये लेटरल एंट्री के तहत ये भर्ती कर रही है। ठीक है, इसका नोटिफिकेशन आ चुका है। जिसमें यही है, प्राइवेट सेक्टर के जो अनुभवी लोग हैं उनको सीधे कॉन्ट्रैक्ट पे यहाँ पर लाया जाएगा और ज्वाइंट सेक्रेटरी बनाया जाएगा, जिस पद पर आईएएस की नियुक्ति हो सकती थी। ओके, और आपको एक और बात बता दूं कि इससे पहले 2018 में 6000 से ज़्यादा लोगों ने अप्लाई किया था, 9 पदों पर भर्ती हुई थी। तो इस बार संख्या काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली वैकेंसी ये आरबीआई में है, 48 पद हैं जूनियर इंजीनियर के लिए। योग्यता होनी चाहिए diploma and degree related to engineering electrical. Age limit है 20 से 30 साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 15 फरवरी। अप्लाई फ़ी 50 से 450 रुपये है और सैलरी ये देखने को मिली। ऑनलाइन फॉर्म भर जाएगा, मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल मिल जाएगा। अगली वैकेंसी आ रही है असम राइफल से। यहाँ पर 134 पद हैं। हवलदार, क्लर्क, राइफलमैन, वॉशरमैन, राइफलमैन सफाई, rifleman cook, rifleman attendant, rifleman plumber, rifleman electrician and various पद हैं। योग्यता होनी चाहिए टेंथ या ट्वेल्थ या डिप्लोमा या ग्रेजुएशन। एज लिमिट है अठारह से पच्चीस साल। लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए एक मार्च और सैलरी अच्छी खासी मिलती है। ऑफलाइन फॉर्म भर जाएगा। ऑफलाइन फॉर्म इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है। अगली वैकेंसी आ रही है यह दिल्ली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। यहाँ पर 417 पद हैं। पियोन, चौकीदार, स्वीपर, प्रोसेस सर्वर, ये सब पद हैं। योग्यता होनी चाहिए टेंथ या ट्वेल्थ पास। एज लिमिट है अठारह से सत्ताईस साल। अप्लाई डेट है सात फरवरी से ये शुरू हो चुका है और 21 फरवरी तक फॉर्म भरा जाएगा। एप्लीकेशन फ़ी ये है और सैलरी देख रहे हो अच्छी खासी सैलरी है। मेल फीमेल दोनों के लिए दिल्ली में मौका है। अगली वैकेंसी है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। यहाँ पाँच पद हैं मैनेजर रिटेल प्रोडक्ट के लिए। ये स्पेशलिस्ट कैडर पोस्ट है। योग्यता होनी चाहिए एमबीए या पीजीडीएम या बीई या बीटेक या पीजी या IT with experience. Age limit है पच्चीस से पैंतीस साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए बारह फरवरी और फी आप देख रहे हैं zero to seven hundred fifty rupees है और सैलरी अच्छी खासी ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। अगली वैकेंसी है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से। इसका जो नोटिफिकेशन है वो आ गया है एमटीएस की भर्ती के लिए। टेंथ पास या इक्विवेलेंट होने चाहिए। योग्यता अठारह से सत्ताईस साल है age limit. Last date form भरने के लिए इक्कीस मार्च, ओके। और zero to hundred rupees fee है। सैलरी ठीक ठाक ही मिलती है, लाखों लोग अप्लाई करते हैं। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल मिल जाएगा। अगली वैकेंसी लेते हैं, उससे पहले बता दूं कि 2020 का जनवरी से दिसंबर तक का करंट अफेयर्स अवेलेबल है, PDF है और बुक भी अवेलेबल है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। PDF भी 432 पेज का है और बुक भी। बुक तो Amazon पे पिछले दो महीने से Best Seller है, तो आप जरूर देखना। तमाम जो भी वैकेंसी बताई, यूपीएससी हो, एसएससी का, एमटीएस हो, सब में काम आएगा, जरूर देखना। अगली वैकेंसी देखते हैं। ये राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन से 857 पद हैं सब इंस्पेक्टर और प्लाटून कमांडर के लिए। योग्यता होनी चाहिए ग्रेजुएशन, एज लिमिट है 20 से 25 साल। अप्लाई का डेट जो है 9 फरवरी से शुरू हो रहा है और 10 मार्च तक चलेगा। एप्लीकेशन फ़ी डेढ़ सौ से साढ़े तीन सौ रुपये है और डिटेल इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है इसके बारे में, अप्लाई फ़ी के बारे में। और ये सैलरी अच्छी खासी मिलेगी। ओके, राजस्थान में ये वैकेंसी है। अगली वैकेंसी आ रही है ये nuclear power corporation of India limited से। यहाँ पर 59 पद हैं, stenographer assistant, okay, fireman, scientific assistant. योग्यता होनी चाहिए ट्वेल्थ या डिप्लोमा या ग्रेजुएशन। एज लिमिट है अठारह से पैंतीस साल, लास्ट डेट है तेईस फरवरी। फी नहीं लगेगा, अच्छी बात है। और सैलरी अच्छी खासी देखने को मिल रही है। महाराष्ट्र में ये वैकेंसी है। अगली वैकेंसी है Uttar Pradesh power corporation limited से, 21 पद है जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए। योग्यता होनी चाहिए civil engineering diploma. Age limit है अठारह से चालीस साल, लास्ट डेट है तेईस फरवरी। एप्लीकेशन फ़ी सात सौ से एक हज़ार रुपये के बीच में और सैलरी आप देख रहे हैं, मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल मिल जाएगा, ऑनलाइन फॉर्म भर जाएंगे। अगली वैकेंसी है national institute of health and family welfare, ये न्यू दिल्ली में। यहाँ पर बीस पद हैं, stenographer assistant, store keeper, M T S, feeder, laboratory attendant, copy holder and others. योग्यता होनी चाहिए फिफ्थ या एट्थ या टेंथ या ट्वेल्थ पास। एज लिमिट है अठारह से तीस साल, लास्ट डेट ऑफ फॉर्म के लिए छब्बीस February. Application fee zero to two hundred है और सैलरी ठीक ठाक है, लेवल वन टू फाइव के बीच में है। ऑफलाइन फॉर्म भर जाएगा, न्यू दिल्ली में वैकेंसी है, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल मिल जाएगा फॉर्म भी। अगली वैकेंसी भी यहीं से है, national institute of health and family welfare. देखिए दो तरह के नोटिफिकेशन आए हैं अलग अलग, तो इसमें आठ पद हैं, steno grade three, laboratory staff nurse, technical assistant, technical assistant वगैरह वगैरह। योग्यता होनी चाहिए टेंथ या ट्वेल्थ प्लस डिप्लोमा या ग्रेजुएशन या PG degree. Maximum age limit तीस साल है, लास्ट डेट है आठ मार्च। एप्लीकेशन फ़ी वही ज़ीरो टू थ्री हंड्रेड है और सैलरी ठीक ठाक है। इसका भी ऑफलाइन फॉर्म भर जाएगा। अगली वैकेंसी आ रही है मध्य प्रदेश से, यहाँ पर चार हज़ार पद हैं कांस्टेबल जीडी और कांस्टेबल रेडियो के लिए। योग्यता होनी चाहिए टेंथ या ट्वेल्थ पास। एज लिमिट है अठारह से तीस साल। एक्सटेंडेड लास्ट डेट है, मतलब डेट बढ़ गया है, मौका है फिर से ग्यारह फरवरी तक के लिए। एप्लीकेशन फ़ी तीन सौ से आठ सौ रुपये है और सैलरी देख रहे हो अच्छी खासी, ऑनलाइन फॉर्म भर जाएगा, मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है। अगली वैकेंसी है डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट से, यहाँ पर 233 ग्रामीण डाक सेवक के लिए भर्ती चल रही है। योग्यता होनी चाहिए टेंथ पास, ये दिल्ली में वैकेंसी है। ओके, एज लिमिट है अठारह से चालीस साल, लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए छब्बीस फरवरी। और यहाँ भी एप्लीकेशन फ़ी हंड्रेड रुपीज़ है जनरल, ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस के लिए और सभी कैटेगरी की महिलाएं, इसके अलावा एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी को फ़ी नहीं लगेगा। अच्छी खासी सैलरी है। दिल्ली में ये वैकेंसी है मेल फीमेल दोनों के लिए। अगली वैकेंसी है पंजाब नेशनल बैंक से, यहाँ पर हंड्रेड पद हैं मैनेजर सेफ्टी के लिए। योग्यता होनी चाहिए ग्रेजुएशन, हालांकि इसमें एक्स सर्विसमैन और जो केंद्रीय सुरक्षा बल है सीएपीएफ, उसमें जो लोग रह चुके हैं वही अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट है इक्कीस से पैंतीस साल प्लस छूट भी मिलेगी इसमें एज में। लास्ट डेट ऑफ फॉर्म के लिए तेरह फरवरी। एप्लीकेशन फ़ी पाँच सौ रुपये है और कुछ के लिए पचास रुपये है और सैलरी अच्छी खासी है, मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है न्यू दिल्ली में।
अगली वैकेंसी है ये रामानुजन कॉलेज में, ये दिल्ली में है ये, ओके, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का ये कॉलेज है। चौदह पद हैं, MTS, junior assistant, laboratory assistant, semi professional assistant और कुछ दूसरे भी पद हैं। योग्यता होनी चाहिए टेंथ या ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन या post graduate degree. Age limit है maximum thirty five years plus reserve वालों को छूट मिलेगी। लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए उन्नीस फरवरी और application fee zero to five hundred rupees है और सैलरी अच्छी खासी इसमें बताई गई है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल आपको मिल जाएगा। अगली वैकेंसी आ रही है सी ए जी ऑफिस से, ओके, सी ए जी, यहाँ पर दस हज़ार आठ सौ ग्यारह पद हैं ऑडिटर और अकाउंटेंट्स के लिए। योग्यता होनी चाहिए ग्रेजुएशन, एज लिमिट है अठारह से सत्ताईस साल। लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए उन्नीस फरवरी और एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगा, अच्छी बात है। और सैलरी बेहतरीन है, लगभग एक लाख तक सैलरी हाईएस्ट चली जाएगी। और ऑल इंडिया वैकेंसी है, मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है। ऑफलाइन फॉर्म भर जाएगा तो ऑफलाइन फॉर्म का डिटेल इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अगली वैकेंसी आ रही है नेशनल बुक ट्रस्ट से, यहाँ पर छब्बीस पद हैं, senior stenographer, assistant librarian, accountant, junior translator, library assistant, driver and others. योग्यता होनी चाहिए एट्थ या टेंथ या ट्वेल्थ या डिप्लोमा या ग्रेजुएशन या डिग्री इन लाइब्रेरी साइंस या पीजी। एज लिमिट है अठारह से पैंतीस साल। लास्ट डेट ऑफ फॉर्म के लिए पंद्रह February. Application fee zero to five hundred rupees है और सैलरी बेहतरीन है। न्यू दिल्ली में ये वैकेंसी है, मेल फीमेल दोनों के लिए, लेकिन ऑफलाइन फॉर्म भरा जाएगा। डिटेल इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अगली वैकेंसी आ रही है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से, यहाँ पर सात हज़ार दो सौ अंठानवे पद हैं कांस्टेबल के लिए, पुरुष और महिला दोनों के लिए। ओके, योग्यता होनी चाहिए टेंथ या ट्वेल्थ पास। एज लिमिट है अठारह से पच्चीस साल। एप्लीकेशन जो डेट है वो ग्यारह जनवरी से शुरू हो चुका है, दस फरवरी तक चलेगा और फ़ी ज़ीरो टू हंड्रेड रुपीज़ है और सैलरी ठीक ठाक ही है। मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है। हरियाणा में ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल मिल जाएगा। अगली वैकेंसी आ रही है राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल से, ये बेंगलोर में। यहाँ पर सोलह पद हैं, LDC, lab attendant, MTS, washerman, table waiter. योग्यता होनी चाहिए टेंथ या twelfth pass with English typing. Age limit है अठारह से सत्ताईस साल। लास्ट डेट ऑफ फॉर्म के लिए उन्नीस फरवरी और फ़ी ज़ीरो टू फिफ्टी रुपीज़ है। सैलरी ठीक ठाक है, मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है, लेकिन ऑफलाइन फॉर्म भरा जाएगा तो ऑफलाइन फॉर्म इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अगली वैकेंसी आ रही है national institute of tuberculosis and respiratory disease. यहाँ पर पद हैं LDC, driver, housekeeper, x-ray technician, library information assistant, junior electric mechanic, hospital MTS, health education officer और सिस्टम एनालिस्ट। योग्यता होनी चाहिए टेंथ या आईटीआई या ट्वेल्थ या एमए या एमएससी या एमटेक या पीएचडी या एमडी या एमएस। एज लिमिट है 18 से 45 साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 28 February. Application fee 50 to 100 rupees है और न्यू दिल्ली में ये वैकेंसी है। ऑफलाइन फॉर्म भर जाएगा तो डिस्क्रिप्शन में फॉर्म का डिटेल है। तो दोस्तों ये था रोजगार समाचार। हम लोग हर संडे की रात को ये वीडियो लेके आते हैं, अगली बार देखना मत भूलना। और फिर से बता दूं कि 2020 का करंट अफेयर्स बुक अवेलेबल है और बहुत पॉपुलर है, Amazon पे Best Seller है। तो आप देखना जरूर, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके तमाम एग्जामिनेशन में काम आएगा। और डेली करंट अफेयर्स देखना मत भूलना मॉर्निंग को।